नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है। मैं हूँ शिवराज सिंह। देश भर में इस समय कोरोना वायरस की दूसरी लहर का डर बना हुआ है। कई राज्यों में तेजी से कोरोना के मामले बढ़ रहे हैं। दिल्ली, मध्य प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र सहित देश के कई हिस्सों में मरीजों की संख्या में फिर से उछाल देखने को मिल रहा है। ऐसे में राज्य सरकारों ने दोबारा से सख्ती करना शुरू कर दिया है। कहीं नाइट कर्फ्यू लगाया गया है तो कहीं स्कूलों को बंद करने का फैसला लिया गया है। मौजूदा समय में देश की राजधानी दिल्ली में कोरोना के सबसे बुरे हालात बने हुए हैं। दिल्ली में शुक्रवार को 7,546 नए मामले सामने आए हैं। वहीं अंठानवे लोगों की मौत हुई है। राजधानी के अस्पतालों में बेड्स की मांग बढ़ गई है। दिल्ली की केजरीवाल सरकार ने शादियों में मेहमानों की संख्या 200 से घटाकर 50 कर दी है। इसके अलावा मास्क न पहनने पर जुर्माना बढ़ाकर 500 से 2000 रुपए कर दिया गया है। दूसरी तरफ केंद्र सरकार ने एक्सपर्ट और कानूनी एजेंसियों से राय मांगी है कि दिल्ली में कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए नाइट कर्फ्यू लगाया जाए या नहीं। फिलहाल दिल्ली सरकार की तरफ से कहा गया है कि lockdown का अभी कोई विचार नहीं है, लेकिन अगर जरूरत पड़ी तो ज़्यादा भीड़ भाड़ वाली जगहों पर पाबंदियां जरूर लगाई जा सकती हैं। वहीं दिल्ली से सटे हरियाणा में भी कोरोना केस में बढ़ोतरी देखी जा रही है। हरियाणा में एक बार फिर से 30 नवंबर तक स्कूल बंद कर दिए गए हैं। बता दें कि हरियाणा में स्कूल के छात्रों तक कोरोना पहुंच गया है। कई छात्र कोरोना पॉजिटिव हो चुके हैं, जिसके बाद राज्य सरकार ने एक कदम उठाया है। गुजरात के अहमदाबाद, सूरत, बड़ोदरा, राजकोट में पूरी तरह नाइट कर्फ्यू लगा दिया गया है। वहीं राजस्थान के 33 जिलों में धारा 144 लागू कर दी गई है। महाराष्ट्र सरकार भी दिल्ली से आने जाने वाली फ्लाइट्स और ट्रेनों की लिमिट तय करने पर विचार कर रही है। उत्तर प्रदेश के स्वास्थ्य विभाग ने शुक्रवार को कोविड की दूसरी वेव का अलर्ट जारी किया है। लोगों को सलाह दी है कि वे घरों से बाहर निकलने से परहेज करें। वहीं मध्य प्रदेश भी कई शहरों में नाइट कर्फ्यू का ऐलान कर चुका है।
प्रदेश के पाँच जिलों में पिछले सप्ताह से तेजी से पॉजिटिव केस बढ़े हैं। भोपाल, इंदौर, ग्वालियर, रतलाम, विदिशा, यहां कोरोना तेजी से बढ़ रहा है। इसलिए फैसला किया है कि 21 नवंबर की रात 10 बजे से सवेरे 6 बजे तक रात्रिकालीन कर्फ्यू इन शहरों में लगाया जाएगा। रात के 10 बजे।
बता दें कि नवंबर के महीने में जहां देश के बाकी हिस्सों में कोविड के एक्टिव केस घटे हैं, उत्तर भारत में इसका उल्टा ट्रेंड देखने को मिला है। दिल्ली, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, चंडीगढ़, राजस्थान और मध्य प्रदेश में एक्टिव मामलों में बढ़त देखने को मिली है। इसके मुकाबले महाराष्ट्र, कर्नाटक, केरल, पश्चिम बंगाल में एक्टिव केसेस घटे हैं। शुक्रवार को 48 दिन बाद पहली बार भारत में कोविड 19 के एक्टिव केस में इजाफा हुआ है। इससे पहले 48 दिन तक लगातार एक्टिव केसेस में गिरावट दर्ज की गई थी। ये एक संकेत है कि देश में त्योहारों के बाद कोरोना संक्रमण में बढ़त देखने को मिली है। एक्सपर्ट के अनुसार उत्तर भारत में ठंड की शुरुआत के साथ ही मामले और बढ़ सकते हैं। कई अनुमानों के अनुसार अगर लापरवाही बरती गई तो कोविड मामले तेजी से बढ़ेंगे। कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए केंद्र सरकार भी एक्टिव हो गई है। केंद्र ने राज्यों से टेस्टिंग में ढिलाई न बरतने को कहा है। हरियाणा, राजस्थान, गुजरात, मणिपुर में केंद्र की ओर से टीमें भेजी गई हैं। इसके अलावा उन राज्यों में भी टीमें भेजी जा सकती हैं जहां कोविड के मामले बढ़ रहे हैं। इस खबर में फिलहाल इतना ही। तमाम अपडेट के लिए बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।